इस वीडियो में हम 2012 से लेकर 2016 तक SIGNAL SYSTEM में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हम देखते हैं आंसर के साथ में, सॉल्यूशन के साथ में। जैसे ये पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें क्या दिया हुआ है, जी टी की वैल्यू दी हुई है। जी टी की value T greater than zero के लिए टी माइनस के हमें क्या दी हुई है, मोड ऑफ टी, और टी ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं होगा तो ये वैल्यू दी हुई है टी माइनस के टी ऑफ मोड। तो यहाँ पर टी ऑफ मोड है, ये लार्जेस्ट इंटीजर वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है, और स्मॉलेस्ट इंटीजर वैल्यू है वो ये टी डिनोट कर रहा है, और ये वाला टी है ये हमें larger, largest integer less than और इक्वल टू टी शो कर रहा है, और ये शो कर रहा है, ये वाला जो टी है ये शो कर रहा है स्मॉलेस्ट इंटीजर ग्रेटर देन और इक्वल टू टी। हमें निकालना है coefficient of second harmonics component of the Fourier series representation of the G T, यानी इसका फोरियर सीरीज हम निकालते हैं तो उसका सेकंड हार्मोनिक्स क्या होगा। तो इसका जो फर्स्ट आर, जब हम इसका फोरियर सीरीज निकालते हैं तो यहाँ पर जब हम इसको प्लॉट करते हैं सिग्नल को टी ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए, टी ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए क्या है, ये largest integer value less than और इक्वल टू टू हमें दिखा रहा है। तो इसका जो ग्राफ हम प्लॉट करते हैं तो इस तरीके से प्लॉट आता है इसका ग्राफ। तो इसमें जो सेकंड हार्मोनिक्स कंपोनेंट है यहाँ पर ज़ीरो है, थर्ड हार्मोनिक्स कंपोनेंट भी ज़ीरो है, फर्स्ट हार्मोनिक कंपोनेंट भी ज़ीरो है। तो इस वेवफॉर्म के अंदर हमने देखा है कि ये वेवफॉर्म जब हमने प्लॉट की है इसके अंदर हाफ वेव सिमेट्री है, और हाफ वेव सिमेट्री में जो भी इवन हार्मोनिक्स हैं वो एग्जिस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि ये हाफ वेव सिमेट्री है, वेवफॉर्म देखने पर हमें पता चल रहा है। और इसके अंदर क्या है, इवन हार्मोनिक्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं, इस वजह से सेकंड हार्मोनिक्स कंपोनेंट है फोरियर सीरीज का वो ज़ीरो होगा। यहाँ पर हमें जेड टी दिया हुआ है, जेड टी की वैल्यू है वो दी हुई है एक्स टी और वाई टी दोनों का क्या दे रखा है? मल्टीप्लिकेशन दे रखा है। तो ये क्या है? यहाँ पर ये जो साइन है, ये कॉन्वोल्यूशन का साइन है। सी पॉजिटिव रियल वैल्यू होगी जो कांस्टेंट है। तो हमें क्या ज्ञात करना है? करेक्ट एक्सप्रेशन जेड ऑफ़ यानी जेड ट्रांसफॉर्म के रूप में हमें ये ज्ञात करना है। जेड ऑफ़ टी है, हमें सी टी के रूप में ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे हम? कन्वोल्यूशन की जो प्रॉपर्टी है उसको क्या लिखते हैं हम? मल्टीप्लिकेशन के रूप में लिखते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा जेड एस की वैल्यू है, जेड टी को जेड एस में लिखेंगे, यानी वन डोमेन से सेकंड डोमेन में जाएँगे तो क्या है ये मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। अब इसको लाप्लास ट्रांसफॉर्म इस पर अप्लाई करते हैं टाइम स्केल प्रॉपर्टी लगाकर। टाइम स्केल प्रॉपर्टी मतलब क्या है कि सी से मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो इसको हम लाप्लास ट्रांसफॉर्म करेंगे तो one by C Z S of C हो जाएगा, एस बाई सी हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर क्या लगा दिया है, टाइम स्केलिंग प्रॉपर्टी यहाँ पर अप्लाई कर दी है। तो यहाँ पर जो वैल्यू है one by C S of C by of S of C हो जाएगा यहाँ पर ये वैल्यू। जैसे ही हम इसको खोलेंगे तो ये वैल्यू है Z of S of C है, ये one by by of S of C हो जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग ये by of S of C दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। तो इसके अंदर क्या होगा, सी को हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों सेक्शन के तरफ, तो ये हो जाएगा C one by C into S of S by C, और यहाँ पर हो जाएगा ये one by C by of S of by C. तो दोनों को जब हम फाइनली खोलेंगे तो एक कॉन्वोल्यूशन के अंदर अंदर भी चला जाएगा, सी की वैल्यू है बाहर भी रह जाएगी और अंदर की तरफ भी चली जाएगी, तो ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। अब ये हमें सिस्टम चेक करना है कि टाइम बेयरिंग है अनवेयरिंग है, किस तरीके से चेक करते हैं। तो इसमें चेक करने के लिए हमें एक सिस्टम दिया हुआ है जिसका इनपुट आउटपुट रिलेशन हमें ये दिया हुआ है। बाई एन की वैल्यू है यहाँ पर दी हुई है वन प्लस माइनस के वन की power N X of N. तो ये एक्स एन यहाँ पर इनपुट है और बाई एन यहाँ पर आउटपुट है। तो हमें चेक करना है कि ये सिस्टम क्या है, टाइम बेयरिंग है या टाइम इनवेरिएंट है, वो हमें चेक करना है। तो सिस्टम की जो इक्वेशन है वो दी हुई है Y of N वन प्लस माइनस के वन की power n x of n. Time invariance के लिए हम सबसे पहले चेक करते हैं। टाइम इनवेरिएंस के लिए चेक करेंगे तो क्या है, एन की जगह n minus n naught put कर देंगे तो वाई डैश एन आना जाएगा, यानी differentiation of n y dash n आ जाएगा वन प्लस माइनस वन की power n x of n minus n naught. तो ये स्टेप वन हो जाएगी। दूसरी स्टेप के अंदर एन की जगह हम n minus n naught put कर देते हैं। यहाँ पर हमने ओनली इनपुट के अंदर n minus n naught put किया है और यहाँ पर हम आउटपुट के अंदर एन माइनस एन not है पुट कर देते हैं एन की जगह। अगर ये दोनों सेम आती हैं तो ये सिस्टम कहलाता है टाइम इनवेरिएंट। लेकिन ये दोनों इक्वल नहीं आ रही हैं, सेम नहीं आ रही हैं, क्योंकि ये दोनों इक्वल नहीं है इस वजह से, क्योंकि ये यहाँ इक्वल है, यहाँ पर इक्वल नहीं है, यहाँ पर इक्वल नहीं है, तो ये इस जगह पर इक्वल नहीं है, यहाँ पर भी इक्वल नहीं है, इस वजह से क्या है, ये सिस्टम टाइम वेरिएंट है। दूसरा इन्वर्स सिस्टम के लिए चेक करते हैं। इन्वर्स सिस्टम में क्या करेंगे हम कि कोई भी इनपुट देते हैं तो यूनिक इनपुट एक्स एन के लिए हमारे पास में यूनिक आउटपुट वाई एन आना चाहिए। यानी कि अगर हम अलग अलग इनपुट दे रहे हैं, अगर सेम आउटपुट आ जाता है हमारे पास में तो सिस्टम क्या होगा, नॉन इन्वर्टिबल होगा। और अलग अलग इनपुट देने पर अलग अलग आउटपुट आ रहा है तो सिस्टम क्या होगा, इन्वर्टिबल होता है। तो एक्स एन की जगह क्या हो जाएगा, del of n minus one. इसी तरीके से एक्स एन के अकॉर्डिंग वाई एन निकालते हैं तो वाई एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, वाई एन की वैल्यू है, हम यहाँ पर निकालें तो ये जो वाई एन की वैल्यू है ये हो जाएगी वन प्लस माइनस वन की पावर एन, और ये एक्स ऑफ एन की जगह लिख सकते हैं अपन del of n minus one. फिर इसको सेकंड स्टेप में सॉल्व करते हैं। सेकंड स्टेप में वाई ऑफ वन की वैल्यू क्या हो रही है, यहाँ पर जीरो हो रही है। इसी तरीके से एक्स एन की value two del of n minus one रखते हैं। जब two del of n minus one रखेंगे तो भी एक वैल्यू क्या हो जाएगी, वाई ऑफ एन है वन प्लस माइनस की वन की power n two del of n minus one हो जाएगी। यानी कि दोनों जब हम टू डिफरेंट इनपुट दे रहे हैं तो हमारे पास में आउटपुट है वाई ऑफ वन, यानी एन की वैल्यू वन रखने पर हमारे पास में <coughs> आउटपुट क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। और यहाँ भी हमारे पास में आउटपुट जीरो आ रहा है, यानी कि हम डिफरेंट डिफरेंट इनपुट दे रहे हैं। यहाँ पर हमने इनपुट दिया two del of n minus one, पहले हमने इनपुट दिया था del of n minus one, लेकिन डिफरेंट इनपुट देने पर भी हमारे पास में सेम आउटपुट आ रहा है। इस वजह से क्या है, यहाँ पर one to one mapping possible नहीं है, इस वजह से सिस्टम क्या होगा, इन्वर्टिबल। तो ये सिस्टम है जो हम यहाँ पर दिया हुआ है, ये सिस्टम कैसा होगा, सिस्टम टाइम बेयरिंग और नॉन इन्वर्टिबल होगा। तो इस तरीके से ये हम चेक करते हैं।
जैसे यहाँ पर हमें दिया हुआ है, एक एलटीआई सिस्टम दिया हुआ है, जिसकी डिफरेंशियल इक्वेशन भी हमें दे रखी है। डिफरेंशियल इक्वेशन के अकॉर्डिंग हम जब इसको सॉल्व करते हैं, एक्स टी और वाई टी यहाँ पर इनपुट और आउटपुट हैं दोनों, और इम्पल्स रेस्पॉन्स है सिस्टम का U T unit step function दे रखा है। तो इसके अकॉर्डिंग जब हम इसको सॉल्व करते हैं एलटीआई सिस्टम को, गिवन कैजुअल जो कैजुअल एलटीआई सिस्टम दिया हुआ है, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले इसका क्या करते हैं, लाप्लास ले लेते हैं, यानी इसको हम एस डोमेन में रख लेते हैं। तो ये हो जाएगा डबल डिफ्रेंशिएशन है तो एस स्क्वायर बाई एस हो जाएगा, ये seven time S by S हो जाएगा, और ये जो टेन बाई टी है ये टेन बाई एस हो जाएगा, और यहाँ पर ये फोर एक्स टी है, ये यहाँ पर फोर एक्स एक्स होगा, ये यू नहीं है ये फोर होगा, यहाँ पर ये फोर होगा, फोर एक्स एक्स प्लस के फाइव एक्स एक्स। फिर हम क्या करते हैं, यहाँ से बाई एस कॉमन ले लेते हैं, यहाँ से एक्स एक्स कॉमन ले लेते हैं। तो बाई एस और एक्स एक्स कॉमन लेकर यहाँ पर अब हो जाएगा ये five plus four plus five S, और यहाँ पर ये हो जाएगा नीचे की side S square plus seven S plus ten. अब ये क्या है, एच एस हो जाएगा। इसी के अकॉर्डिंग जब इसको सॉल्व करते हैं तो फाइव एस प्लस फोर, और जब इसको खोल लेते हैं तो ये एस प्लस टू और एस प्लस फाइव में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम इसका इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म करेंगे, क्योंकि एच एस का अगर इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म ले लेंगे तो एच टी बन जाएगा, जो कि इम्पल्स रेस्पॉन्स है, और हमसे पूछा है सिस्टम का इम्पल्स रेस्पॉन्स ही हमसे पूछा है। तो इसका इम्पल्स रेस्पॉन्स कैसे आएगा, हम इसका पार्शियल डिफ्रेंशिएशन करके इम्पल्स रेस्पॉन्स निकाल लेते हैं। तो एक में तो आएगा ई की पावर माइनस टू टी, तो ये सभी में दे रखा है, ई की पावर माइनस फाइव टी भी सभी में दे रखा है। और हमें ए और बी की वैल्यू ज्ञात करनी है, तो ए और बी की वैल्यू पार्शियल डिफ्रेंशिएशन से क्या होगी, सबसे पहले ए की वैल्यू ज्ञात करने के लिए हम अगर ए की वैल्यू ज्ञात करनी है तो हम क्या करेंगे, एस की वैल्यू माइनस टू पुट करेंगे। एस की value minus put two put करेंगे तो ये तो कैंसिल हो जाएगा ये सेक्शन, और इसकी जगह माइनस टू पुट किया तो ये हो जाएगा नीचे की साइड आएगा तीन हमारा, और ऊपरी ऊपर की साइड कितना आएगा, ऊपर की साइड माइनस के छः आएगा। तो ए की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस के टू आ रही है, तो ए की वैल्यू माइनस के टू आ रही है। तो ऑप्शन क्या है यहाँ पर बी में है, ए की वैल्यू माइनस के टू, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा।
यहाँ पर हम एक एलटीआई सिस्टम दिया हुआ है जिसमें के ये वैल्यू है इनपुट की वैल्यू। इनपुट की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक दी हुई है? इनपुट की वैल्यू हमें दी हुई है एक्स टी की जो वैल्यू है वो दी हुई है के इक्वल टू माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट तक और माइनस वन की power k del of t minus k k by two thousand. ये इस एल टी I system से पास होगी।
जिसका फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स हमें दे रखा है एच ऑफ़ ओमेगा, ये दे रखा है माइनस फाइव थाउज़ेंड पाई से प्लस फाइव थाउज़ेंड पाई तक। इसका फोरियर सीरीज़ रिप्रेजेंटेशन हमें आउटपुट का निकालना है। तो आउटपुट क्या होगा? इनपुट इंटू यानी X T into H of omega, इसके अकॉर्डिंग आउटपुट निकालेंगे हम। तो यहाँ पर ये दिया हुआ है कि एक्स ऑफ़ टी है, ये क्या है? एक पीरियोडिक सिग्नल है, क्योंकि ये टी माइनस के टी नॉट है, के वाई टू थाउज़ेंड, ये क्या है? पीरियोडिक सिग्नल है। तो इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म हम कैलकुलेट कर लेते हैं। फोरियर ट्रांसफॉर्म कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे? एक्स ऑफ़ ओमेगा है कैलकुलेट करेंगे। एक्स ऑफ़ ओमेगा सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद में हम इसको आंसर की तरफ़ लेके चलते हैं। तो ये हमारे पास में एक्स ऑफ़ ओमेगा आ जाएगा। एक्स ऑफ़ ओमेगा की वैल्यू है वो क्या होती है? एक्स ऑफ़ ओमेगा की वैल्यू होती है X of omega equal to two pi K equal, यहाँ पर minus infinite infinite D N del of omega minus N omega हो जाएगा। तो डी एन क्या है? यहाँ पर एक्सपोनेंशियल फोरियर सीरीज़ कोएफिशिएंट है, तो इसके अकॉर्डिंग हम इसको रख देते हैं। यहाँ पर एक्स ऑफ़ टी है, एक्स ऑफ़ ओमेगा से क्या आएगा? एक्स ऑफ़ टी आ जाएगा one by two thousand, two by two thousand, three by two thousand. इसी तरीके से यहाँ पर निकाल लेते हैं वन बाई माइनस के one by two thousand, two by two thousand, three by two thousand. इस तरीके से क्या करते हैं, इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। फिर हम क्या करेंगे कि एक्स टी है, ये वन पीरियड टाइम दिया हुआ है, यानी कि over one period X of T की वैल्यू क्या होगी? तो यहाँ पर जो एक्स ऑफ़ टी की वैल्यू है ये होगी डेल ऑफ़ टी माइनस के del of T minus one by two thousand. तो ये वन बाई जो टू थाउजेंड की वैल्यू है ये टी नॉट की वैल्यू है। तो यहाँ पर टी माइनस टी नॉट आता है तो टी नॉट की वैल्यू है वन बाई टू थाउजेंड, यानी स्मॉल टी नॉट की वैल्यू। और जो कैपिटल टी नॉट की वैल्यू है वन बाई वन थाउजेंड है। तो यहाँ पर जो कैपिटल टी नॉट की वैल्यू है वो वन बाई वन थाउजेंड है, उसके अकॉर्डिंग हम इसको पुट कर देते हैं। तो डी एन की जो वैल्यू है, डी एन की वैल्यू क्या होती है? वन बाई टी नॉट और वन माइनस के ई की power J N omega naught T naught. तो omega naught T naught well की वैल्यू हमें पता ही है, इसकी वजह से ये कैंसिल होकर आ जाएगा one thousand one minus E की पावर माइनस के। तो ये ई की पावर माइनस ऊपर होगी, जे पाई एन आ जाएगा, क्योंकि ओमेगा नॉट टी नॉट है तो आपस में दोनों two thousand two thousand cancel out हो जाएँगे, तो ओनली हमारे पास में पाई बचेगा। तो माइनस ई की पावर माइनस के जे पाई एन होगा। अब ई की पावर माइनस के जे पाई एन है, उसे हम क्या लिख सकते हैं? माइनस के वन की पावर एन के रूप में हम इसको लिख सकते हैं। तो D N equal to one minus के माइनस के वन की power N multiply one thousand. अब यहाँ पर एन की वैल्यू अगर जीरो टू फोर कुछ ऐसी रखते हैं तो ये वैल्यू डी एन की वैल्यू जीरो हो जाती है। और अगर एन की वैल्यू कुछ और रखते हैं तो ये वैल्यू है टू थाउजेंड फोर थाउजेंड इस तरीके से बढ़ती जाएगी। तो ये वैल्यू आ जाएगी एक्स ऑफ ओमेगा है, डी एन की वैल्यू ई वन आई, जो ई वन वैल्यू है इवन वैल्यू के लिए तो क्या आ जाएगी? तो हमारे पास में जो इवन वैल्यू है डी एन की value even value of N के लिए तो ज़ीरो आ जाएगी ऑड वैल्यू ऑफ़ एन के लिए क्या आ जाएगी? टू थाउज़ेंड तो इसको हम एक्स ऑफ़ ओमेगा को इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Two pi D one minus के D one D naught minus के D one del of omega minus two thousand pi D N minus one del of omega plus two thousand pi फिर D two omega omega minus two thousand D two del omega minus four thousand pi और D of minus two omega of del of del omega plus two four thousand pi. तो इस तरीके से इसको लिखते हैं। यानी डी टू की वैल्यू क्या होगी? ज़ीरो होगी। डी ज़ीरो की वैल्यू भी ज़ीरो होगी, डी फोर की वैल्यू भी ज़ीरो होगी और डी वन और डी थ्री पर टू थाउज़ेंड और फोर सिक्स थाउज़ेंड जाएगा। तो यहाँ पर इनकी वैल्यू ज़ीरो होगी। उसी के अकॉर्डिंग एक्स ऑफ़ ओमेगा हम निकालते हैं। तो एक्स ऑफ़ ओमेगा क्या आ जाएगा? इससे हम एक्स ऑफ़ ओमेगा निकालते हैं। तो माइनस के फाइव थाउज़ेंड पाई से प्लस के फाइव थाउज़ेंड पाई तक आएगा। तो इसके अकॉर्डिंग है ये एक्स ऑफ़ ओमेगा आ जाता है। इसके बाद में क्या होगा? हम इसको आउटपुट में पुट कर देते हैं। आउटपुट क्या होता है? Two pi del of D one del of omega minus two thousand pi plus के D minus of del of omega plus two thousand pi. तो डी वन और डी ऑफ़ माइनस वन है, दोनों टू थाउज़ेंड के इक्वल है। तो इसके अकॉर्डिंग जब हम इसको रखते हैं तो ये आ जाएगा बाई ऑफ़ ओमेगा की वैल्यू है four thousand pi of del omega minus two thousand plus del omega plus two thousand pi. तो इसके अकॉर्डिंग ये वैल्यू है हमारी, आंसर आ जाता है, फाइनल आंसर है जो आउटपुट में आएगा वो आएगा y of t equal to four thousand cos cos of two thousand pi t. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा।